भोजपुरी स्टार खेसारी लाल यादो का गाना इश्क रिलीज हो चुका है एक घंटे में एक लाख पैतिस हजार लोगों ने देखा है दस हजार लाइक्स आए हैं क्या गलत हुआ इस सौंग के साथ हम पहले तो इसकी बात करेंगे क्योंकि ये बहुत ही गलत है खेसारी के साथ क्योंकि ये सौंग एक हिंदी सौंग है इसके लिए बस बनाया गया कि ये हिंदी सौंग नहीं है ये बोजपुरी सौंग हो सकता है आपको ये भी बता दे कि इस सौंग के बोल इतनी जानदार है यह गाना किसी भी बड़े हिंदी सौंग को मात देने के लिए काफी है और इसे स्पीड भोजपुरी पर रिलीज करना सबसे बड़ी बेवकूफी है क्योंकि अगर हिंदी सौंग है तो इसे स्पीड रिकॉर्ड पर रिलीज करना चाहिए था जहां पंजाबी हिंदी सारे गाने रिलीज होते हैं और वहीं इसे रिलीज करना चाहिए था और ये गाना यकीन मानिए लोगों में एक जलजला ला देता आपको कह सकते हैं भुकंप ला देता तबाही ला देता मैं इश्क ह बुखार नहीं जो दवा से उतर जाओंगा इस तरह के जब किसी गाने के बोल है तो आप समझ सकते हैं गाना कितना बहतरीन होगा और पहली बात तो इस गाने की एक निगेटिव पब्लिसिटी की गई इस गाने की पॉजिटिव पब्लिसिटी बिल्कुल नहीं की गई इस गा जो कि इस गाने के लिए प्लस होता वैसे पॉब्लिसिटी चाहे पॉजिटिव हो या निगेटिव है बोथ आगेन यानि कि दोनों फायदेमंदी होती है लेकिन फिलहाल इस गाने के लिए तो ऐसा लगता है कि खेसारी के साथ सच मुझ कुछ गलत हो रहा है क्योंकि ये गाना एक वाकई बहुत बहतरीन गाना है जिस जोश से खेसारी ने गाया है उसे देखकर ये लग रहा है कि ये गाना स्पीड रिकॉर्ड पर रिलीज होना चाहिए था बलकि स्पीड रिकॉर्ड भोजपुरी पर जो रिलीज हुआ है वो काफी गलत कर दिया गया है चैनल वालों की तरह से और उन्हों ये गाना स्पीड रिकॉर्ड पर रिलीस करवाना चाहिए था इस गाने का इंतिजार के सारी के फैंस को लगातार था और ये गाना रिलीस हो चुका है गाना बहुती बहतरीन है, नो डाउट खेसारी ने बहुत अच्छा गाया है गाने की बोल भी बहुत अच्छे है लेकिन इसके साथ दो तीन चीजे लगा तार गलत हुई और गाना हो सकता है कट और गाना 110% बहुत अच्छा करेगा लेकिन ये और भी अच्छा कर सकता था एक नया रिकॉर्ड कायम कर सक और खेसारी का रिकॉर्ड जो खेसारी का सबसे जादा एक दिन में व्यूज का रिकॉर्ड है खुद ये गाना तोड़ देता लेकिन कुछ चीजे गलत हो चुकी हैं जो कहीं न कहीं अजीब सी लग रही हैं भूचपुरी जगत की होटर मसालेदार गौसिप के लिए हमें सब